हलो बच्चों, आज हम देखेंगे प्राकृतिक गैस उर्जा पर आधारित विद्यूत केंद्र इसमें प्राकृतिक गैस के ज्वलन से निर्मान होने वाली उच्च तापमान और दाप की वायू से घूमने वाले टर्बाइन उप्योग में लाए जाते हैं प्राकृतिक गैस उर्जा पर आधारित विद्यूत केंद्र में मुख्यतर तीन भाग एकत्रित हैं कॉम्प्रेसर, ज्वलन कक्ष और गैस टर्बाइन कॉम्प्रेसर की सहायता से ज्वलन कक्ष में उच्च दाप की हवा प्रवाहित की जाती है वहां प्राकृतिक गैस और हवा एकत्र आकर उनका ज्वलन किया जाता है इस कक्ष से आने वाली अती उच्च दाब और तापमान की वायू टर्बाइन के पातो अर्थात ब्लेड्स को घुमाती है टर्बाइन से जुडे हुए जनित्र के घूमने से विद्यूत निर्मिती होती है प्राकृतिक गैस ये उर्जा पर आधारित विद्यूत केंद्र की रचना निम्न आकृती में दर्शाई जा सकती है प्राकृतिक गैस पर आधारित विद्युत निर्मिति केंद्र में क्रमस होने वाले उर्जा की रूपांतरन को इस आकृति में दर्शाया गया है यहां प्राकृतिक गैस की रासानिक उर्जा का रूपांतरण प्राकृतिक गैस के ज्वलन से निर्मान हुई गति जुर्जा में होता है इस गति जुर्जा का रूपांतरण टर्बाइन की गति जुर्जा में होता है और टर्बाइन की गतिज उर्जा का रुपांतरन विद्युत उर्जा में होता है अब हम देखेंगे प्राकृतिक गैस उर्जा पर आधारित विद्युत केंद्र के लाग कोईले पर चलने वाले विद्युत निर्मिती केंद्र की अपेक्छा प्राकृतिक गैस पर चलने वाले विध्युत निर्मिती केंद्र की कारे चमता अधिक होती है इसके अलावा प्राकृतिक गैस में सलफर नहीं होता अतव उनकी ज्वलन से प्रदूशन भी कम होता है हमारे दैनिक जीवन में उर्जा का उप्योग अत्यावशक होने पर भी उर्जा का उप्योग आवशकता पढ़ने पर और सोच समझ कर करना जरूरी है